हाँ जी, गुड आफ्टरनून एवरीवन। आज के वीडियो का टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज हम बात करने वाले हैं कि जैसे आप NDA written examination देते हैं, ठीक है जी, NDA का रिटन आपका जो होने वाला है that is on tenth of April, ठीक है जी, 10 अप्रैल को जो है आपका पेपर होने वाला है, ठीक है जी। अब 10 अप्रैल को पेपर दे दिया, अब उसके बाद जो आपकी SSB आती है वो भाई कब आएगी? इस NDA written examination के बाद हमारी जो SSB आएगी वो कितने टाइम पीरियड के अंदर आएगी? SSB इंटरव्यू है जो हमारा वो कितने टाइम पीरियड के अंदर आएगा, मतलब ड्यूरेशन का जो गैप होगा वो कितना होगा, ठीक है जी, गैप ड्यूरेशन जो होगा हमारा वो कितना होगा, ठीक है जी। nda exam होने के बाद SSB इंटरव्यू आने के बीच का जो टाइम पीरियड होता है वो कितना मिलता है हमारे को। देखो यूजुअली क्या होता है, जब आपका ये पेपर हुआ तो आपका 45 से 60 दिन के अंदर आपका जो है बेसिकली 45 टू 60 डेज के बीच में आपका जो NDA का रिजल्ट आता है, ठीक है जी। उसके बाद आप समझ लो कि आपको इन टोटल जो टाइम पीरियड मिलेगा, मतलब आपकी जो कॉल लेटर्स है वो आनी शुरू हो जाती है, तो उसके बीच में भी 20 से 25 दिन का गैप होता है, तो almost around 70 days to 75 days के बीच का जो है टाइम पीरियड होता है। मतलब यहाँ से बीच में 20 से 25 दिन के बीच में इंटरव्यूज आने शुरू होते हैं, मतलब SSB इंटरव्यू की कॉल लेटर्स आपको आनी शुरू हो जाती है, ठीक है जी। तो यहाँ पर इन टोटल आप लगा के चलो 70 से 75 दिन का टाइम पीरियड आपको इन टोटल मिलता है, तो मतलब 2 महीने 10 दिन या 15 दिन का टाइम पीरियड आपको मिल जाएगा ऑलमोस्ट, या फिर 2 महीने ढाई महीने आप लगा लो कि इतना टाइम पीरियड आपको मिलता है NDA written examination के बाद। और इस टाइम पीरियड के अंदर आप बहुत बेहतरीन तरीके से अपनी है जो SSB इंटरव्यू की प्रिपरेशन करनी शुरू कर सकते हैं। ये टाइम पीरियड कम भी हो सकता है और ये ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है जी, डिपेंड करता है कि आपकी कॉल लेटर कब आई, ठीक है जी। कईयों की कॉल लेटर पहले आ जाती है, कईयों की कॉल लेटर बाद में आती है। सो ये डिपेंड करता है, आपके फ्रेंड की हो सकता है आपको ये 70 दिन से पहले आ जाए, और हो सकता है कि आपकी है जो 70 दिन के बाद भी ना आए, मतलब 80 दिन में आए या 75 दिन में आए, तो डिपेंड करता है, ठीक है जी। तो लेकिन घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है और टाइम पीरियड आपको अच्छा मिलता है। इस टाइम पीरियड के अंदर अपने ऊपर आप काम कर सकते हैं, SSB पूरे प्रोसेस के बारे में जान सकते हैं, ठीक है जी, और अपने इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकते हैं, अपने स्किल्स को इम्प्रूव कर सकते हैं, अपने स्पोर्ट्स का फिजिक को अपने इम्प्रूव कर सकते हैं, अपने स्पोर्ट एक्टिविटीज़ को इम्प्रूव कर सकते हैं, अपने यहाँ जो बोलने का तरीके को इम्प्रूव कर सकते हैं, अपने ओ एल क्यूज़ को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो ये टाइम पीरियड आपको काफ़ी मिलता है कि अपने ऊपर मेहनत आप कर सकते हैं, ठीक है बच्चे। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो, पसंद आई तो लाइक जरूर करना, एंड अगर आप चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। जय हिंद, जय भारत।